दोस्तों, शनि की परीक्षा से जो डर गया वह बिखर गया और जो निकल गया वह निखर गया। जैसे सोना अग्नि से निकलकर निखर जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshit astro master में। मेरे तुला राशि वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? मई माह में आपकी राशि के शत्रु स्थान पर राहु और मंगल के युति योग से निर्माण हो रहा अंगारक योग शत्रुओं पर अंगारे बनकर बरसेगा, शत्रुओं का सर्वनाश करेगा। प्रत्यक्ष शत्रु हो या गुप्त शत्रु, सबको जड़ से उखाड़ फेंकने का कार्य करेगा। इसके अलावा गुरु के राशि परिवर्तन से निर्माण हो रहा विपरीत राजयोग भी जीवन में पेश आ रही विघ्न बाधा विपत्तियों से छुटकारा दिलाएगा। ग्रह गोचर के अनुसार मई माह आपके लिए जोश, उत्साह, उमंग और ऊर्जा शक्ति का भाव लेकर आ रहा है। आपकी राशि पर ऊर्जा कारक ग्रहों मंगल और सूर्य की दृष्टि पड़ेगी। मंगल की दृष्टि पूरे महीने पड़ेगी तो सूर्य की दृष्टि चौदह मई तक पड़ेगी। राशि के साथ साथ राशि स्वामी शुक्र भी ऊर्जा कारक सूर्य के प्रभाव क्षेत्र में रहेगा। ऊर्जा की अधिकता आपके स्वभाव में क्रोध का भाव ना पैदा करे, इसलिए शांत बने रहें। जीवन में आगे बढ़ने और कुछ नया करने के लिए ऊर्जा शक्ति का उचित लाभ उठाएं। जोश जोश के साथ होश भी बनाए रखें, नहीं तो क्रोध की अधिकता का स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। इसलिए क्रोध, वाणी और व्यवहार पर उचित ध्यान दें, अहंकार से भी दूरी बनाकर रखें। मंगल जनित ऊर्जा का उचित लाभ उठाएं तो मंगल आपका मंगल करेगा। बात करें शिक्षा की तो आपकी राशि के पंचम भाव पर पंचम भाव का स्वामी शनि संचार कर रहा है। शनि मेहनत पसंद है तथा शनि मेहनत करने वालों को भी बहुत पसंद करता है। इसलिए विद्यार्थी अपना कर्म करते जाएं, बाकी सब शनि पर छोड़ दें। आपकी मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी। मेहनत और प्रयासों से सफलता और उन्नति का मार्ग प्रशस्त होगा। शनि का स्वभाव ही है परीक्षा लेना, इसलिए कभी कभार शनि आपके विचारों में नकारात्मक ऊर्जा पैदा करेगा। विभिन्न प्रकार के विचार आएंगे, एकाग्रता भंग कर भ्रमित करने का कार्य करेगा, लेकिन उसको अनदेखा कर अपना कर्म करते जाएं। अंत में शनि की प्रसन्नता के पात्र बनेंगे। बात करें प्रेम संबंधों की तो आपकी राशि के प्रेम प्यार भाव का स्वामी भी शनि है। शनि का प्रेम प्यार भाव अपने भाव पर संचार प्रेम जीवन में उतार चढ़ाव बनाए रखेगा। प्रेमी जन के साथ कभी कभार तकरार तो कभी कभार प्यार देखने को मिलेगा। प्रेमी जन के प्रति गलतफहमी और संदेहास्पद स्थितियां भी देखने को मिल सकती है, इसलिए एक दूसरे पर विश्वास बनाए रखें, विश्वास में कोई कमी ना करें। प्रेमी जन के प्रति ईमानदार और निष्ठावान बने रहें, तब शनि की कृपा के पात्र बनेंगे। बात करें दंपत्य जीवन की तो एक मई से दंपत्य जीवन में गुरु का सहयोग मिलना बंद हो जाएगा। ऊपर से दंपत्य भाव का स्वामी पूरे महीने लड़ाई झगड़े और कोर्ट कचहरी वाले भाव में राहु के साथ युति योग में अंगारक योग का निर्माण करेगा। चौदह मई तक दंपत्य भाव पर उच्च का सूर्य भी संचार करेगा, इसलिए क्रोध और अहम से दूरी बनाकर रखें। दंपत्य जीवन पर क्रोध को हावी ना होने दें। तुला राशि वाले वह दोस्त जिनकी जन्म कुंडली का दंपत्य भाव भी पापग्रस्त है, वह अधिक सतर्क रहें। चौदह मई के बाद दंपत्य भाव पर केवल शुक्र और बुध का युति योग दंपत्य जीवन में सुख, शांति और प्रसन्नता का भाव पैदा करेगा। पति पत्नी में पहले से अधिक प्रेम, प्यार और लगाव देखने को मिलेगा। इस माह व्यापारी दोस्तों के लिए परिस्थितियां काफी अनुकूल बनी हुई दिखाई दे रही है। चौदह मई तक आपकी राशि के लाभ आपके स्वामी सूर्य का सप्तम भाव और अपनी उच्च राशि पर संचार व्यापार को भी नई ऊंचाइयों पर ले जाएगा। सरकारी सहयोग से व्यापार में विस्तार के अच्छे मौके मिलेंगे। जीवन साथी के नाम पर या भागीदार के साथ मिलकर कार्य करना लाभप्रद साबित होगा। कार्य व्यापार में विस्तार के लिए सरकारी या गैर सरकारी किसी भी प्रकार के ऋण की आवश्यकता तो सरलता से उपलब्ध हो सकता है। मंगल के छठे भाव पर संचार से व्यापार की प्रतिस्पर्धा में आगे बढ़ेंगे। खासकर अंगारक योग चिंता परेशानी का कारण बनता है, लेकिन छठे भाव पर अंगारक योग आपके लिए चिंता परेशानी नहीं बल्कि शत्रुओं के लिए चिंता परेशानी का कारण बनेगा। आपके प्रभाव में वृद्धि होगी। मेहनत, पराक्रम और प्रयासों से सफलता और उन्नति प्राप्त करेंगे। इस माह आप भाग्य भरोसे हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठेंगे बल्कि कर्म करेंगे। भाग्य से आगे कर्म को रखेंगे। मंगल और सूर्य की आपकी राशि पर दृष्टि नवीन ऊर्जा शक्ति का संचार करेगी। यह ऊर्जा शक्ति आपको जीवन में आगे बढ़ने तथा कुछ नया करने के लिए उत्साहित और प्रेरित करेगी। लंबे समय से विदेश संबंधी कार्यों में कोई अड़चने आ रही हैं तो वह भी दूर हो जाएंगी। मई माह से गुरु की दृष्टि भी विदेश भाव पर पड़नी शुरू हो जाएगी। इससे विदेशी कार्यों में तेजी आएगी। संतान के विदेश यात्रा के योग बनेंगे। दस मई तक भाग्य के सुख एवं सहयोग में कुछ कमी महसूस हो सकती है, लेकिन दस मई के बाद भाग्य का सहयोग मिलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि दस मई तक आपकी राशि के भाग्य भाव का स्वामी बुध छठे भाव नीच राशि पर राहु और मंगल के प्रभाव क्षेत्र में रहेगा।
इससे बुध के सहयोग में कुछ कमी महसूस करेंगे। 10 मई को बुध बाधक स्थान और नीच राशि से मुक्त होकर आगे बढ़ जाएगा तथा सप्तम भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब भाग्य के सुख एवं सहयोग में महसूस हो रही कमी दूर हो जाएगी। व्यापार कारक बुध का व्यापार भाव पर संचार व्यापारी दोस्तों के लिए भी विशेष रूप से लाभप्रद रहेगा। भाग्य बल के साथ साथ बुद्धि बल भी प्राप्त होगा। व्यापारी दोस्तों को व्यापार के सिलसिले में यात्रा करने के मौके मिलेंगे। करियर को लेकर कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने जा रहे हैं तो लेने के लिए 10 मई के बाद का समय अधिक उत्तम रहेगा। 10 मई के बाद बुध की उत्तम स्थिति उचित निर्णय लेने के लिए उपयोगी साबित होगी। वाणी भी पहले से अधिक प्रभाव युक्त देखने को मिलेगी। 10 मई से लेकर 14 मई तक सप्तम भाव पर सूर्य और बुध के युति योग से बुध आदित्य राजयोग का निर्माण होगा। यह राजयोग मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि करता है। ऊपर से सूर्य का उच्च राशि पर संचार सोने पर सुहागे जैसा कार्य करेगा। 14 मई को सूर्य राशि परिवर्तन कर अष्टम भाव में गुरु के साथ युति योग बनाएगा। अष्टम भाव पर सूर्य का संचार नकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है, लेकिन गुरु के प्रभाव से सूर्य के अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। लाभ भाव के स्वामी सूर्य के अष्टम भाव पर संचार से अकस्मात से बहुत बड़े लाभ के योग बनेंगे। यह लाभ किसी भी रूप में हो सकता है। 19 मई को राशि स्वामी शुक्र भी राशि परिवर्तन कर अष्टम भाव में प्रवेश कर जाएगा। आपकी राशि का अष्टम भाव शुक्र का अपना भाव है, इसलिए शुक्र की यह स्थिति उत्तम रहेगी। पिछले समय से ससुराल पक्ष के साथ कोई मनमुटाव चल रहे हैं तो वह मनमुटाव दूर होंगे। संबंधों में स्नेह और मधुरता का भाव पैदा होगा। पैतृक संपत्ति संबंधी विवादों से गुजर रहे दोस्तों को भी सूर्य, गुरु और शुक्र की इस स्थिति का लाभ मिलेगा। लंबे समय से आपकी राशि के धन भाव पर शनि और राहु की कुदृष्टि धन की स्थिति को काफी कमजोर बना रही है, लेकिन अब अष्टम भाव से सूर्य, गुरु और शुक्र की भी धन भाव पर दृष्टि पड़ेगी, जो धन की स्थिति को मजबूती प्रदान करेगी। शनि और राहु की कुदृष्टि के अशुभ फलों में भारी कमी आएगी। महत्वपूर्ण ग्रह गोचरीय स्थिति के साथ आप जून माह में प्रवेश करेंगे, जो जून माह को भी महत्वपूर्ण बना देगी। जाते जाते लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें।